अचारिय देवर्वत जी भारत सरकार के खेलकुद मंत्री मेरे साथ ही स्रिमान कीरन रिज्जु जी गुजरात सरकार के उर्जावान उपमुख्य मंत्री स्रिमान नितिन भाई पटेल जी संसत सदस्य और जिनों ने पूरे स्टेडियम की कंस्ट्रक्शन में बहुत योगदान दिया है ऐसे भाई परिमल नत्वानी जी गुजरात सरकार के मुख्य सचीव स्री अनिल मुकिम जी एस्चन क्रिकेट काउंसिल के अध्यक्स बिसी सी आई के सचीव स्रिमान जय जी स्री धन्नुराज नत्वानी जी और आज देश भर से आये हुए राज्य के सभी खेल कुछ जगत के नामांकित व्यक्तिगन और उपस्तित भाहियों और बेहनों आप सभी को मैं प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुआत करना चाहता हूँ मित्रो आज भारत के खेल जगत के इतियास का स्वणिम दीन है आज के दीन भारत के राष्ट्रपती महोदय के करकमलों से भारत के लोपुरुष भारत रत्न और गुजरात के सुपुत्र सरदार वलबबाई पटेल के नाम के साथ जोड़ कर एक बड़े स्पॉर्ट एंक्लेव का भूमित पुजन करने की सुरुवात आज राष्ट्रपती महोदय के हाद से हुई इस स्पॉर्ट्स कॉम्प्लेक्स जो बनेगा जिसका विशाल स्टेडियम भी एक हिस्सा होगा इस स्पॉर्ट्स कॉम्प्लेक्स में विश्वस्तरिये सभी खेलों की व्यवस्ता यहां पर होगी और देश और दुनिया के सभी खेलों के सभी खिलाडियों को ट्रेनिंग की भी व्यवस्ता पर यहां पर होगी उनके कोचीज को रहने की भी व्यवस्ता होगी और एक साथ तीन हजार बच्चे यहां पर अलग अलग खेलों का ट्रेनिंग ले सके इस प्रकार की व्योस्ता का आज निर्मान और उसकी सुरुवात इसका भुमी पुजन महामहिम राष्टपती महोदय के हाथ से हो रहा है इसका मुझे बहुत बहुत आनन और घौरव दोनों है क्योंकि मैं यहां से संसद भी हूँ राष्टमती महोदय आज आज आप मेरी कॉंसिटेंसी में पदा रहे हैं इसलिए संसदे नाते भी मैं आपका विशेश स्वागत करना चाहता हूँ मित्रो कोई जी जिस दिन भारत के राष्टपती बने इस दिन भारत के करोडो सामान्य जनों के मन में एक स्रद्दा जागरूत हो गई कि हमारा लोकतंत्रा नीचे तक परकोलेट हो चुका है एक सामान्य घर से जन्मा हुआ संगर्स करा हुआ व्यक्ति एक देहात के अंदर पला बढ़ा व्यक्ति अपनी सिक्सा के दम पर अपने कर्तूतों के दम पर अपनी निष्टा के दम पर और अपनी मेहनत के दम पर भारत के सर्वोच स्थान पर बिराजमान हो सकता है यही हमारे लोकतंत्र का गवराव है जब मैं पार्टी में था कोविट जी भी पार्टी का काम करते थे हमने साथ में बहुत काम किया है इतनी सरलता, इतनी लगन, इतनी महनत सायत ही किसी व्यक्ति में एक साथ मिलती है और अपने आपको आगे न करते हुए चुप चाप अपने दिया हुआ काम करना और गवराव के साथ करना और काम को भी गवराव दिया ये किसी दक्स व्यक्ति में ही इतने सारे गून समाहीत होते है राश्ट्रपती बनने के बाद राश्ट्रपती भवन को उन्होंने आम जन के लिए खुला कर दिया और राष्टपती भवन के अंदर कई ऐसी अक्टिविटियां की, कई ऐसी गतिविद्यां की, जिसके माध्यम से राष्टपती भवन लोगों को आज अपना लगने लगा है। और मैं मानता हूँ, इससे हमारे लोक तंत्र का गवरव बढ़ा है, और राष्टपती मोहदय, आज आप यहाँ पर उपस्तित हुए हैं, इसलिए मैं फिर से एक बार बड़े मन से, दिल की गहराईयों से आपको धन्यवाद करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता हूँ। मित्रोयों सरदार पपतेल स्पोर्ण संकुल वो 233 एकर भूमी में बनेगा, इसके साथ नारणपूरा में एक 18 एकर का नया स्पोर्ण कॉम्पलेक्स बनेगा। तो ये sports enclave, सरदार पटेल sports enclave, नरेंदर मोधी श्टेडियम और नानपुरा में sports complex ये तीनों मिलाकर किसी भी आंतराश्टियस पर्धा में खेलने वाले सभी खेलों को आंतराश्टियस तरपर खेलने की पूरी व्यवस्ता एक ही सहर में एक ही जगे पे हो जाएगी ये मुझ एम्दाबाद और देश के लोगों को के तीनों चीजे मिला कर सरदार पटेर स्पोर्ट्स अंकलेव जिसका हिस्सा नरेंद्र मूदी स्टेडियम और नार्णपुरा में बनने वाला एक स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स ये तीनों लोगों चीजों को अगर मिलाते हैं तो वो 233 ए करना हो अम्दाबाद छे महिने के अंदर तैयार होकर खड़ा हो जाए इस प्रकार का स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर आज यहां पर बनने की सुरुआत हुई है और यह स्पोर्ट्स इंफ्रस्ट्रक्चर के बनने के साथ ही अम्दाबाद भारत में स्पोर्ट्स सिटी क नाम से जाना जाएगा जो हमारे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे तब देखा हुआ उनका सपना था मित्रो आज मैं जब यहाँ पर इस कारेक्रम में बोल रहा हूं तब मुझे मोदी जी का इस सभी जो सुविदाय खड़ी हो रही है इसके लिए उनकी जो दुर्द सिता थी उनका जो वीजन था उसका जिक्र गर में नहीं करूँगा तो मेरी बात दुर्द मोदी जी जब गुजरात के मुख्य मंत्री बने कई बार उन्हों मंत्री मंदल में कहा कि गुजरातियों को दो जो को नहीं छोड़नी चाहें एक स्पोर्ट और दूसरा सेना में भरती सेना में भरती का कोटा भी हमारा खाली रह जाता था और स्पोर्ट की दुनिया में भी गुजराती कहीं दूर दूर तक दूर्बिन लेकर भी ढूंडो दिखाई नहीं पड़ते थे वहीं से नरेंद भरती होना सुरूर हो गया है और जहां तक खेल कुछ का सवाल है जहां तक स्पोर्ट का सवाल है खेलो गुजरात की शुरुआत करी बड़ी-बड़ी स्पोर्ट सुविदाओं के अंदर उन्होंने अपना योगदान दिया उसको विजुलाइज किया है उसको जमीन पर उतार उसको मुर्त रूप दिया गुजरात क्रिकेट एसोसेशन के अत्यनत व्यस्त होने के बावजूद मैं ही आगरग करने गया था हम सब के आगरग का सनमान करते हुए वो उसके अध्यक्स बने और एक विजन से क्रिकेट के पैसा सिर्ट क्रिकेट में न रहे सारे खेल कुद क तो सारे स्पॉट जगत को नर्सिंग करने का काम करें इस विजन के साथ इन्होंने इसकी दूरदर्सी के साथ उसी वक्त प्लानिंग की थी और मित्रो जब स्ट्रेडियम बनाने की बात आई तब उन्होंने हम सब के सामने का था छोटा मत सोचिए गुजरात में जो भी और विश्व में सबसे बड़ा हो करें और जब इस स्टेडियम बना और जब कैपेसिटी तरास की गई एक लाग बतीस हजार एक लाग बतीस हजार दर्सक साथ में बैट कर क्रिकेट की मैच का लूपत उठा पाए इस प्रकार का स्टेडियम स्री नरेंद्र मोधी के नाम से आज राश्ट्रपती महोधय ने अपने कर्व कर्मलों से उद्गाटि किया है जो न केवल दुनिया का सबसे बड़ा क्रिकेट क्रिकेट स्टेडियम है जिसका नाम आज हमने हमारे देस के प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी जी के नाम से रखा है ये जो सुभिदाएं जो होने जा रही है इसके पहले मैं थोड़ा क्रिकेट स्टेडियम के बारे में भी आपको बताना चाहता हूं मित्रों 32 ओलमपिक साइज के फुटबॉल जेतना ये मैदान है 2,48,714 वर्ग मीटर का इसका क्षेत्रफल 1,14,126 गन मीटर कॉंक्रीट और 13,306 मेटरिक टन लोहा इसके स्रुद्रणी करिंग के लिए उपियोग में किया गया है मित्रों इसको सभी दुष्टी से संपूर्ण स्टेडियम बनाने का GCA की टीम ने प्रयास किया है और मैं आज उनको कहना भी चाता हूं कि आपका प्रयास सफल प्रयास है विश्व में किसी भी क्रिकेट स्टेडियम में एक साथ 11 पीच नहीं है एक साथ 4 ड्रोइंग रूम नहीं है एक साथ 4 ड्रोइंग रूम के सटू ये 4 जिमनेसियम नहीं है एक दिन में दो मैंच भी करने है तो इस्टेडियम कर सकता है और इसके साथ पूरी अत्यादूनिक सब स्वल जल निकासी प्रणाली भी बनाई है बारिस आती है तो कितनी भी बारिस हो आदे घंटे में मैच डिश्टब करे बगर आगे का खेल बारिक सुरूटे ही हम सुरू कर सकते हैं इस प्रकार का कराए इसके कारण खिलाडी की परचाई पीच पर नहीं पड़ेगी खिलाडी की परचाई ग्राउन पर नहीं पड़ेगी और क्रिकेट के खिलाडी अपना क्रिकेट बहुत अच्छे तरीके से खेल पाएंगे और जिसमें 40-50 प्रतिसत बिजली की बचद भी होने वाली है मित्रोजीस प्रकार का हाई-टेक मीडिया रूम बनाया है मुझे कहने में कोई जिजक नहीं है ये दुनिया का सबसे बड़ा और सबसे हाई-टेक मीडिया रूम है जो यहां खेलने वाले हर खेल को दुनिया तक पहुचाने का काम करेगा खेल चाहे नरेंद्र मोधी स्टेडियम में खिला चाहे खेल चाहे सरदार पटेल स्पोट्स एंकलेव के अंदर खिला चाहे वो खेल को प्रसारित करने की व्यवस्ता ये नरेंद्र मोधी क्रिकेश टेडियम के मिडिया रूम में है और हाई टेक मिडिया बॉक्स जो बनाए हैं वो भी अपने आप में एक बहुत अधुनिक प्रकार के बॉक्सों का सुरुजन बहनत करकर प्लानिंग करकर जीसे के माध्यम से किया गया है यहां पर आवाजाही के लिए BRTS से भी जूडने वाला है मेट्रो भी यहां तक पहुँचने वाली है और जब रिवर फ्रंट का एक्स्टेंशन समाप्त हो जाएगा एक सुन्दर मानर्मदा और साबरमती के नीर हमेशा यहां सान्ती और सितलता प्रदान करते रहेंगे इस प्रकार का एक कुद्रती नजरा ने का काम समाप्त हो जाएगा और मित्रो मैं इसके साथ में यह भी कहना चाहता हूं कि स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स के अंदर ही नरेंद्र मोर्दी स्टेडियम के अंदर ही अलग-अलग प्रकार के कई खेल को खेलने की वियोस्ता किये ह और इसके कोचीज को रहने की वियोस्ता भी सरदार पटे स्पोर्ट अंक्लेव के अलावे करी और इसके साथ एमदाबाद सेर गांदी नगर जिला और एमदाबाद ग्रामिन जिला के 600 स्कुलों को हम इसके साथ जोडने वाले हैं जिनके पास अपने प्लेग्राउंड नही हैं इनके पास अपने प्लेग्राउंड नहीं है बच्चों को खेलने की सुविधा है नहीं अगर बच्चा खेलेगा नहीं तो हारेगा कैसे हैं वो हार को हजम नहीं करने पाए गया जितने का जज़वा कैसे खड़ा होगा जितने का जनून कैसे खड़ा होगा और इस संसक वाले हैं, 34 बसे उनको लाने ले जाने का काम करेगी, इनके स्यारे पीटी के पीरिड एक साथ करकर, सब्ता में एक दिन बच्चा यहां आएगा, पूरा दिन खिलेगा, खाना भी यहां खाएगा, और साम को सुरक्सित अपने घर पर पहुंचाएगा, एक कम्प्लीट तीन ज अदियक्स बना, इनके बाद यह जिसी एक की टीम यहां पर बैठी है, जय और धन्राज बैठें, इन सब ने इखटा बैठ होकर, आज मोदी जी के विचार को जमीन पर उतारने का काम किया है, और नरेंदर मोदी स्टेडियम देश की सेवा करने के लिए यहां पर है, स्टेडियम पर खिला जाएगा, और मुझे कहते हुए बड़ा आनंद है, मैच के रैकफ्री स्रिनाथ है, मित्रो स्रिनाथ के लिए यह जो हमारा स्टेडियम यह भूमी है, बहुत यादगार है, कि उन्होंने यहां पर ही आफरीका के सामने मैच खलते हुए, छ विकेट ज 431 विकेट लेने का वर्ल्ड रेकोर्ड को तोड़ कर भारत को वर्ल्ड रेकोर्ड की तालिका में डालने का काम कपिलदेव ने इसी भूमी पर किया था। और इसी भूमी पर सुनिल गवासकर ने पाकिस्तान के खिलाब खिलते हुए अपने 10,000 रन समाप्त करे थे। इसी पर मास्टर ब्लाटर सचिन तैंडूल करने 2011 के वर्लकप में एक दीवे मैच में 18,000 रन पूरा करने का काम किया था इसी भूमी पर सचिन तैंडूल करने अपनी केरियर के 20 साल भी पूरे किये थे मित्रो चेतेश और पुजारा भी यहाँ पर डबल सेंचूरी लगा रहे हैं आज भी खेल रहे हैं मैं तो आशा करता हूँ कि आज उसको वो रिपीट करें और भारत को विजय दिलाएं मित्रो मैंने आप सभी को नरेंद्र मोधी स्टेडियम की बात करी है मगर नरेंद्र मोधी स्टेडियम स्वयम जिसका एक अंग है ऐसा सरदार वलबबाई पटेल स्पोर्ट एंकलेव का भी आज महा महिम ने भूमी पूजन किया है मित्रो सरदार पटेल स्पोर्ट एंकलेव एक बहुत महतोकांग सी प्रोजेक्ट है आज हमारे देश को जरूर रहा थे कि आंतराष्ट्रिय स्परदाओं के अंदर हमारे बच्चे दिखाई पड़े जब आंतराष्ट्रिय खेल स्परदाओं की तालिका बने हमारे बच्च कोछ उपलब्द करना ने पड़ेंगे और यही अगर सब एक जगे पे हो जाता है तो सोने में सुहागा होता है नरेंद्र मोदी जी ने हमारे अमदाबाद को मेरी कॉंसिटेंसी को एक बहुत बड़ी घिप्ट दी है सरदार वलबबाई पटेल स्पोर्ट एंकलेव को बना कर मित्रो मोदी जी की सरदार पटेल के लिए जो स्रद्दा है वो घाध सरदार पटेल का जो योगदान देश को आजादी के बाद एक करने में रहा सायद सरदार नहोते तो हम विखर जाते कहीं नहीं होते सरदार का ये द्रट निश्य सभावी था कि जिन्नों ने 600 से ज्यादा राजो रजवारों को रियासतों को एक करने का काम किया मगर उनके साथ इतियास में बहुत अन्याई किया गया जब जब कॉंग्रेस का सासन रहा सरदार पटेल को भुलाने का प्रयास कर दिया उस नरेंद्र मोदी जी ने ऐसी व्यवस्ता कि कोई कितनी वेश वर्सों सासन करे सरदार को कभी भुला न सापाए युगो युगो तक सरदार का नाम अमर हो जाए उन्होंने केवरिया में दुन्या का सबसे बड़ा स्टेच्व गुजरात के सुपुत्र और देश के लोग पुरु सरदार पटेल के नाम पर बना कर आज ताज महल से ज़्यादा लोग सरदार पटेल के वो स्टेच्चू को देखने आते हैं, स्टेच्चू अपिनिटी को देखने हैं यह जवाब है उन लोगों को, जो अपने परिवार के साथ सिम्टे हैं और आज मोदी जी के ही गाइडन्स से, मोदी जी की ही प्रेना से यहाँ सरदार पटेल स्पोर्ट्स एंकलेव बना है, जो आने वाले कई सालों तक देश भर के बच्चों को दुनिया के स्पोर्ट्स परदाओं में आगे आने के लिए एक बहुत अच्छा प्लेटफर्म देने का काम करेगा मित्रोय स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स, जिसका एक हिस्सा नर्यंद्र मोदी स्टेडियम है जानपूरा का स्पोर्ट्स स्टेडियम भी रहेगा और गांदीनेगर का क्रिकेट स्टेडियम भी रहेगा यह सब मिला कर कोई खेल ऐसा नहीं होगा जो ऑलंपीक के अंदर खेला जाता होगा और इसको खेलने की सुविधा नहीं हो उलंबिक के अंदर खेलने जाने वाले सारे खेल एक ही जगे पे खेलने की व्यवस्ता आज नरेंद्र मोदी जी की प्रेना से राश्ट्रपती महोदय के करकमलों से इसका भूमी पूजन होने जा रहा है और मित्रो इसके साथ तीन हजार खिलाडियों को रहने की अलग से व्यवस्ता है तीन हजार बच्चे यहां रहकर अपने आपको अपने कोच के मार्गदसन में अपने आपको आगे बढ़ा सकते हैं 500 से ज़्यादा अंतराश्टियस तरके कोचीज की रहने की व्यवस्ता है देर सारे बच्चे यहां पर बैठे हैं मैं इनको कहना चाहता हूँ कि आपको जो स्ट्रगल करनी पड़ी है वो स्ट्रगल अगली पिडी को न करनी पड़े इसलिए पूरी सुविदा देश के प्रदानमंत्री जी आज बना रहे है मित्रो यह एंकलेव सभी आंतराश्टिय मानां को और उच्चतम खेल के सिधन्तों के हनुसार तयार किया गया है और किसी भी एक सहर में इस प्रकार की व्यवस्ता भारत में नहीं है इसलिए मैंने कहा कि मोधी जी ने हैरिटेस टिजरी टो बनाया था अज अमदाबाद भारत का स्पोर्ट सीटी भी बनने के लिए तैयार खड़ा है और अमदाबाद भारत का स्पोर्ट सीटी माना जाएगा खेल के कई कुम्ब ये भूमी जो अभी दिखाई पढ़ रही है सावरमति की वहाँ पर आने वाले दिनों में होगा ये टोटल ये तीनों मिला कर 233 एकर भूमी पर ये स्पोर्ट संकूल बनेगा और लगबग 93 लाग वर्गफिट सिर्प नाहिनी और है स्टेडियम को छोड़ कर 93 लाग वर्गफिट का स्पोर्ट संकूल होगा लगबग 46 करोड रुपय की लागत आएगी 32 करोड रुपय का सरकारी निवेस होगा 1400 करोड रुपया पब्लिक पाटनर पब्लिक पीपी मॉडल पर इसको ले जाएंगे और गुजरा सरकार ने नितिन जी यहां बैठे मैं उनका और गुजयवे का दनिवाद करना चाहता हूँ कि बहुत बड़ी भूमी भी यहां पर देने का काम गुजरा सरकार ने किया है मितिरो ट्रेक और फिल्ड तता फुटबॉल के लिए 50,000 लोगों की बैठने की समता वाला एक एतलेकिक स्टेडियम बी बनेगा जैसे आज यहाई नरेन्दर मोदी Cricket Stadium का नाम करण हुआ है महामहिं के नाम से ही होकी के जादुगर ध्यान चन्दी के नाम से वो हौकी स्टेडियम का भी भूमी पूजन आज ही महामहिं के हाथों से पुरा हुआ है यह सारे तीनो सुविदाय होकर, कूल मिलाकर 20 स्टेडियम बनेंगे स्पोर्ट के बढ़ावा देने के लिए, स्पोर्ट की सुविदा को आगे बढ़ाने के लिए, और दूर दर्सिता के साथ खिलाडियों को खेलने की व्यहस्ता करने के लिए, और जो खिलाडियों ने देश को अंतराश्टियस तर पर नाम ना दिलाई है वो सभी के नाम पर यह हर एक स्टेडियम का नाम करण किया जाए ऐसे की खेल को बढ़ावा देने वालों को भी प्रेना मिलेगी खेल के कोचीज को भी पिलना मिलेगी और खेलने वालों को भी पिलना मुलेगी एक तरब से यह बहुत कम्पलीट स्पोर्ट संकुल बनने जा रहा है यहाँ पर लगबग लगबग तीन हजार एपाटमेंट्स बनेंगे जिसमें 12500 बच्चे रह पाएंगे तीन हजार एपाटमेंट्स और 12500 बच्चे एक साथ यहाँ पर कोचिंग कर पाए इस प्रकार की व्यहस्ता की है तो कोच बहर बनेंगे लगबग 12000 कार और 35000 टू विलर्स के पार्किंग की व्यहस्ता पी यहाँ पर होनी है और मेट्रो भी आगे बढ़ेगी तब यहाँ तक पहुँँच जाएगी एक प्रकार से एक सहर के अंदर सहर को जोडने का स्पोर्ट काॉप को अंक्लेव्स से जोडने का एक बहुत अच्छा इंफराश्ट्रक्चर भी आगे बनने जा रहा है नारण्पूरा के अंदर लगबग लगबग 17 एकर से बड़ी जमीन के अंदर 77,004 मीटर के एरिया में 458 करोड के रुप्य की लागच से एक दूसरा स्पोर्ट कॉंपलेक्स भी बनने जा रहा है जिसका भी नाम करण होना बाकी है मेरे लिए आनन्द की बाद है रिज्जु जी या बेठे है अभी बजेट के बाद इन्होंने इसको एपरू किया है और मेरे लिए आनन्द की बाद है गांदी नगर स्टेडियम भी मेरी कॉंसिट्येंसी में है नरेंद्र मोदी स्टेडियम भी मेरी कॉंसिट्येंसी में है सर बहुत आनंद है, एक्लेटिक स्टेडियम बिल्डिंग वहाँ पर एक बनने वाला है, जिसके अंदर अलग-अलग प्रकार के 33 खिलो को खिला जाएगा, मल्टी स्पॉस्ट स्टेडियम भी वहाँ पर बनने वाला है, टैनिस स्टेडियम बहुत बड़ा, इंटरनेशनल स्टा का बनने वाला है, एक्लेटिक स्टेडियम बिल्डिंग भी वहाँ पर एक बनने वाला है, स्विंग-फूल की भी सारी विवास्ता है वहाँ पर बनने वाली है, और पूल मिलाकर वहाँ पर भी छे अजार वाहनों के पार्किंग की विवस्ता भी करी है ये सारी सुविदाओं को विजुलाइज करकर संकलित किया गया है जिससे रिपीटेशन भी न हो अंतराष्टिय स्तरकी भी बने और जब कोई अंतराष्टिय स्पर्धा के लिए अंदाबाद सहर को और भारत को बीडिंग करना है तब वो 50 किलोमिटर के दाएरे में जो अंतराष्टिय स्तरक्या मानांक मना गया है ये सारी सुविदाओं 50 किलोमिटर के दाएरे में भी होगी इसकी ट्रांस्पोर्टिशन की भी वियोस्ता होगी एक संपूर्न दूर द्रश्टिका के साथ अंदाबाद के अंदर इतने बड़े स्पोर्ट सुविधाओं का आज भूमी पुजन, लोकारपन सब होने जा रहा है मैं आज इतना जरूर कहना चाहता हूँ मैं मोदी जी के साथ 2003 से काम कर रहा हूँ वैसे तो 2018 से काम कर रहा हूँ मगर मोदी जी मुख्य मंद्री बने और मैं उनकी मंद्री मंदल का सदस्यता वो वहाँ पर प्रदान मंद्री बने, मैं पार्टी का राष्टिय अध्यक्स बना आज दूसरी बार वो प्रदान मंत्री मरें मैं उनकी मंत्री मंडल में उनका साथ ही एनाते काम करता हूँ मित्रों उन्होंने हमेशा कहा है कि जब तक खेल में युवा आगे नहीं बढ़ सकता है देश के लिए युवा कूछ नहीं कर सकता है और इसलिए इन्होंने खेलो इंडिया की सुरुवात की, फिट इंडिया मुवमेंट को हाथ में लिया, और खेलो इंडिया की सुरुवात को, 2013 में जो हुई, इतनी अच्छी सफलता मिली है, जिसके कारण अब आप क्यों ही भी इस परदा हो, कॉमन वेल्ट की हो, इस्यार की हो, अलम्पिक की हो, कालिका के अंदर भारतियों के नाम दिखाई पड़े हैं, एक पारदर्सी चैन की प्रक्रिया बनाएं, इनके कोचेंग की व्यवस्ता करें, इनको उचीत कैलेरी में, उचीत मात्रा में आहर मिल पाए, इसके लिए दुनिया बर के एक्सपर्ट को बारत सरका ने रखा, और एक बजेट के अंदर मस मोटी बढ़ोतरी करकर, स्पोर्ट की सुईदाओं को बढ़ाने का काम करा, और तैसिल तक स्पोर्ट को नीचे तक तैलसीट तक परकोलिट करने के लिए, उन्होंने बहुत पेन लेके आगे बढ़े हैं, और मैंने इस बात को बहुत नजदीक से देखा है, और देश में स्पोर्ट उन्यवर्सिटी भी मनिपुर में उन्होंने बनाई, नौर्थी स्पोर्ट में सबसे आगे होता है, वहाँ पर बनाई, और आज एमदाबाद में ये पूरी स्पोर्ट की सुविदाये बनने जा रही है, मैं मानता हूं मित्रो कि ये दिन अब दूर नहीं है, कि आने वाले दिनों में इस स्याड हो या ओलम्पिक हो, हमें हमारे लोगों खिलाडियों के नाम, हर तालिका के अंदर सिल्वर, गोल्ड लेते हुए नजर आए, वो दिन भारत के लिए बहुत नद्दिक है, आने वाले आट-दस साल में ही इस सुविदाओं से खड़े हुए खिलाडी, दुनिया के अंदर अपना जज़बा दिखाते हुए भारत मता को सनमान दिलाने का काम करेगा, मित्रो, मैं आज यहां से देश भर के युवाओं को ए अपिल करने भी आया, कि मोदी जी, जब से प्रदानमंत्री बने तब से, उन्होंने देश का सनमान दुनिया में बढ़ा है, और अब उन्होंने आत्म निर्वर भारत का नारा दिया है, आत्म निर्वर भारत का मतलब अर्थतंत्र के अंदर आत्म निर्वरता नहीं है, हर छेत्र के अंदर भारता होनी चाहिए, और खेलो पर भी, खेलो की दुनिया में भी भारत का नाम दुनिया में सर्वोच जगह पर रखने का लक्स रेकर हमारे यूआँ उन्हें परिस्रम करना चाहिए जहां तक infrastructure का सवाल है, जहां तक coaching का सवाल है, जहां तक वायू मंडल बनाने का सवाल है मैं आपको मोदे जी की और से गैरंटी देता हूँ नरेंद्र मोदी सरकार एक इंट मेहनत से पीछे नहीं हटे की चाहे इंफ्रस्ट्रक्चर देने की बात हो चाहे वायू मंडल देने की बात हो चाहे प्लेटफर्म देने की बात हो मगर हमारा विवा आए खेलों को अपनाएं, खेलों को अपनी केरियर बनाएं और आगे बड़े और दुन्या में खेलों की दुन्या में भारत का नाम रोसन कड़े और आज ये जो सुविधाय यहां हो रही है मुझे बहुत आनंद है कि ये एक सुरुवात है अंति नहीं है और हम सब का सवभाग्य है कि शुरुवात करने के लिए हमारे महामहिम राष्टपती स्वयम पदा रहे हैं उनके प्रेणा से उनके करकमलों से आज जो यहां पर काम शुरू हो रहा है और निशित ही दुनिया में भारत को यस दिलाएगा दुनिया में भारत को विज़य दिलाएगा और मौदी जी का जो आकमनिंबर भारत का शपना खेलों के शित्रम में भी मित्रों फीर से एक बार एमदाबाद के सभी लोगों को और देश भर के खिलाडियों और खेल प्रम्यों को सरदार पटेर स्वार्ट एंकले और नरेंद्र मोदी स्टेडियम का सबसे बड़ा स्टेडियम है इसके लिए पुर्वक की सब को सूपकामनाय और खिलाडियों को बहुत देता हूँ और जो साड़े 600 स्कुलों के बच्चे यहां खेलने आने वाले हैं उनके माबाप उनके अभिभावकों को भी मैं अपिल करना चाहता हूँ कि बच्चे को मैदान में खेलने दिजेगा मिट्टी के अंदर छोड़िएगा तभी जाकर वो सफल नागरिक बन पाएगे हार को पचाने की आदत पड़ेगी जीतने का जजबा आएगा जीत की आदत पड़ेगी तो जो काम करेगा उसमें वो आपका नाम रोशन करेगा सभी अभी भावक खेलो के लिए अपने बच्चे को इस पॉट्स कॉंप्लेक्स और नरेंद मोदी स्टेडियम के भीजने का संकल्ब करें यही अभ्यतना के साथ मैं फिर से एक बार महामाहिम को मेरी और से धन्यवाद करते हुए मेरी बात को समाप्त करता हूँ भारत मता क सबसे बात की नीव है कि 2022 में अमदाबाद में ओलिंपिक्स खेल खेले जाएं क्या भारत इसके लिए अब अपना दावा पेश करेगा बहुत बड़ा सवाल है यह और साथ ही देश को समर्पित है तुनिया का सबसे बड़ा क्रिकिट स्टेडियम नरेंद्र मोदी स्टेडि हम आप से बात कर रहे थे जब अमिश्चा जी का वहाँ पर भाशन शुरू हुआ